Question 3 में एक चित्र दिया हुआ है LM is parallel to CB and LN is parallel to CD Prove that AM ab is equal to AN ad देखिए इस चित्र में क्या है यह जो रेखा चित्र है इस पर यह कहते हैं कि LM और CB यानि यह और यह दोनों parallel है और LN यानि यह और यह दोनों parallel है आपको बताना है कि AM upon AB यानि AM बटा AB ठीक है इसका जो ratio है वही ratio AN यानि इसका और AD यानि इसका पुरा दोनों ratio समान है यह आपको प्रूब करना है देखिए जो आपका formula था DPT Basic Proposalty Theorem Basic Proposalty Theorem उसके अरुशार क्या होता है यह जो triangle है ABC यह triangle है ABC ओके इसके अंदर AM जो है अपान AB है और किसी भी प्रीमुश में अगर दो साइडों को जोटने वाली कोई भी रेखा दो रेखाएं दोनों साइडों को जोटने वाले दो रेखाएं A C के A L अपॉन A C भी वह ही यह A M और A B है यह किसके बराबर होगा A M अपॉन A B होगा A L अपॉन A C के बराबर यानि यह दो रूब जो है A M और A B के बराबर होगे यह होगा इस ट्राइंगल में दूसरा ट्राइंगल क्या है आपका यह है कुणसा A D C ठीक है ट्राइंगल A, D, C A, D, C के अंदर क्या है इसमें दिया हुआ है कि L, N जो है यह और यह दोलों पर्यल्ल है बेरकर इसमे L, N और C, D ठीक है यह पर्लल है अगर यह दोलों पर्लल है तो यह जो प्रपोर्शन है इसका सेम प्रोपोर्शन होगा यानि AL upon AC, इसके बराबर होगा, AL upon AC के बराबर होगा, AN upon AD, वोही BPT theory के नुशार, basic proposal theorem के नुशार, अगर ये दोनों परेदल हैं, तो ये proportion दोनों का same होगा, ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ, कि मतलब क्या हुआ, कि मतलब दो formula आया, एक तो ये आया और ये की आया, अब देखें, यहाँ पर Aадно, AC है, यहाँ भी AL Applause है, जब AL or AC के बराबर हίο है, और AL अची के पराबर हίο है, तो क्हा होगा, AM और AB जो है, यह AM और AD के बराबर होजाएगा, ठीक है, तो क्हा होगा, AM upon AB is equal to AN और AD, क्यों, कि ये दोनों same है, इसके बराबर ही, इसके बराबर ये हो हो गया इसलिए है यह जो कुछ चाहिए कि am upon a b ठीक है is equal to an upon a d यह आपने शिद्ध कर दिया clear thank you my dear student please like and subscribe